हेलो दोस्तों, आपका हमारे इस चैनल में स्वागत है। आज हम बात करेंगे Nilami के बारे में, स्पेक्ट्रम Nilami जो कि पिछले दो दिनों से चल रही थी, जो कि एक मार्च से स्टार्ट हुई थी। उसमें वोडाफोन आइडिया, एयरटेल और रिलायंस जिन्होंने कितने स्पेक्ट्रम्स को कितने करोड़ में ख़रीदा है उस बारे में जानेंगे। उससे पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और पास में दिए गए बेल आइकन पर क्लिक जरूर करें, जिससे हमारी नेक्स्ट वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। तो चलिए जान लेते हैं। सबसे पहले जैसे कि आप जानते हैं, एक मार्च को शुरू हुई स्पेक्ट्रम Nilami आज ख़त्म हो गई है और यह Nilami दो दिन चली है, जिसमें सतहत्तर हज़ार आठ सौ चौदह करोड़ रुपए की स्पेक्ट्रम की Nilami हुई है, जिसमें सबसे ज़्यादा स्पेक्ट्रम रिलायंस जियो ने खरीदे हैं। रिलायंस जियो ने यह भी घोषणा की कि उसके पास हाल ही में पूरे भारत में सभी बाईस सर्किलों में स्पेक्ट्रम का उपयोग करने का अधिकार सफलतापूर्वक हासिल कर लिया गया है। ठीक है, भारत की दूरसंचार विभाग सरकार द्वारा आयोजित स्पेक्ट्रम Nilami का समापन आज खत्म हो गया है, जिसमें आप देख रहे हैं, स्क्रीन पर देख रहे होंगे, ये सर्किल्स हैं, रिलायंस जियो के सर्किल्स हैं, जहां पर जिसने 800 मेगाहर्ट्ज़ बैंड के लिए, 18 मेगाहर्ट्ज़ और 2300 मेगाहर्ट्ज़ के लिए कितने कितने करोड़ में ये बैंड खरीदे हैं। देखिए, आंध्र प्रदेश, असम, बिहार, दिल्ली, गुजरात, हरियाणा, हिमाचल प्रदेश, जम्मू कश्मीर, कर्नाटक, केरला, कोलकाता, 800 मेगाहर्ट्ज़ यहाँ पे आप देख सकते हैं 6.25 करोड़ में आंध्र प्रदेश के लिए खरीदा है। 1800 मेगाहर्ट्ज़ बैंड जो है 4.20 करोड़ और 2300 मेगाहर्ट्ज़ बैंड 10 करोड़ के लिए। ठीक है, ये बाईस सर्किल्स हैं, देख ले आगे देख सकते हैं आप, Madhya Pradesh, Maharashtra, Mumbai, north east, Odisha, Punjab, Rajasthan, Tamil Nadu, Uttar Pradesh, Uttar Pradesh west, West Bengal. ठीक है, तो इस तरीके से रिलायंस जियो ने अपने स्पेक्ट्रम खरीद लिए हैं और वैकेंसीज़ भी, अब ये ना सोचे कि जॉब नहीं रहेगी, आगे काफ़ी सारी वैकेंसीज निकलने वाली हैं, जॉब सभी के लिए मिलने वाली है, तो कोई भी परेशान ना हो। रिलायंस जियो के लिए हमें हमें Reliance Jio has very well balanced spectrum for LTE services and future upgradation to 5G technology. Through this acquisition, Reliance Jio total owned spectrum footprint has increased significantly by 55% to 17 to 17 megahertz uplink and downlink. Okay, Reliance Jio has the highest amount of sub gigahertz spectrum with 2 cross 10 megahertz continuous spectrum in most circle and also it at least 2 to 10 megahertz in 1800 megahertz band and 40 megahertz in 2300 megahertz band in each of the bi circles. Okay, Reliance Jio has achieved complete spectrum De-risking with average life of owned spectrum of 15.5 years. Okay, Reliance Jio's spectrum has been acquired in the most cost efficient manner with an effective cost of 60.8 crore per megahertz. The acquired spectrum can be utilized for transition to 5G services at the appropriate time where Jio has developed its own 5G stack. Okay, आप यहाँ पे देख सकते हैं जो फ्रीक्वेंसी बैंड है 800 मेगाहर्ट्ज़ फ्रीक्वेंसी बैंड है, उसे रिलायंस जियो ने टोटल पेमेंट 34,491 में ख़रीदा है। 1800 मेगाहर्ट्ज़ के लिए उसने 12,461 करोड़ रुपए खर्च किए हैं और 2300 मेगाहर्ट्ज़ बैंड के लिए रिलायंस जियो ने 10,170 करोड़ रुपए खर्च किए हैं। और टोटल जो Nilami की गई है रिलायंस जियो के द्वारा वो सत्तावन हज़ार एक सौ तेईस करोड़ की की गई है। ठीक है, as per terms of the spectrum auction the deferred payments have to be made over a period of 18 years. Okay, 2 years moratoriums plus 16 years repayment period. Okay, with interest computed at 7.3% per annum. अगर हम एयरटेल की बात करें तो एयरटेल ने 18,699 करोड़ रुपए की बोली लगाई, जिसमें उसने 355.45 मेगाहर्ट्ज़ स्पेक्ट्रम खरीदे हैं। उसने किस सर्किल के लिए किस बैंड को कितने करोड़ में ख़रीदा है, उसके लिए क्या फ्रीक्वेंसी है वो आप देख सकते हैं। बिहार, गुजरात, हरियाणा, हिमाचल प्रदेश, केरला, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, Maharashtra, north east, Orissa, Tamil Nadu, UP east, UP west, West Bengal, ठीक है, असम, बिहार, हिमाचल प्रदेश, जम्मू कश्मीर, कर्नाटक, केरला, कोलकाता, ये सभी आप देख सकते हैं जिनके लिए एयरटेल ने स्पेक्ट्रम खरीदे हैं और अपनी 4G सर्विसेज को बेहतर बनाने की एयरटेल कोशिश करेगा। वहीं अगर हम वोडाफोन आइडिया की बात करें, वोडाफोन आइडिया ने अपने 5G सर्किल्स के लिए एयरवेव्स खरीदे हैं। वोडाफोन आइडिया ने Spectrum Nilami के दौरान अपनी 4G कैपेसिटी को बढ़ाने के लिए 5 सर्किल्स में एयरवेव्स खरीदे। कंपनी ने बताया कि वो अपने ग्राहकों के डिजिटल एक्सपीरियंस को बढ़ाने की, बेहतर करने की कोशिश करेगी। इन सभी स्पेक्ट्रम से हमें कवरेज और कैपेसिटी दोनों बढ़ाने में मदद मिलेगी। वहीं वोडाफोन आइडिया ने अपना 11.9 मेगाहर्ट्ज़ स्पेक्ट्रम को 1999 करोड़ रुपए में ख़रीदा है। तो आज इस वीडियो में इतना ही, धन्यवाद।